दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा जबरदस्त नुस्खा लेकर आए हैं जो आपके शरीर से बहुत सारी बीमारियों के लिए एक रामबाण औषधि की तरह काम करेगा और इसके सेवन से आपके शरीर से बहत्तर रोग बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। दोस्तों, आजकल बिना कुछ खाए पिए ही पेट में गैस बन जाती है और पेट फूल के मोटा हो जाते हैं, जिसके कारण खट्टी खट्टी डकारें भी आने लगती हैं और गले में जलन होने लगती है। अगर आप भी इस समस्या से परेशान हैं तो आज हम आपके लिए एक अद्भुत उपाय लेकर आए हैं। यदि शौच के दौरान आपका पेट अच्छी तरह से साफ नहीं होता तो समझ लीजिए आपको कब्ज की बीमारी है और तरल पदार्थों की कमी आपके शरीर में हो गई है। यदि कब्ज हो जाए तब कोई भी खुद को फ्रेश फील नहीं करता। एक बात ध्यान अवश्य रखिए, यदि कब्ज होने पर उसको अनदेखा किया तब इसके परिणाम काफी घातक होते हैं। यह किसी भी जटिल बीमारी का रूप ले लेती है। कब्ज के होते ही पेट में अनेक व्याधियां आ जाती हैं। उदाहरण के लिए कब्ज वाले रोगी को पेट दर्द की शिकायत रहती है, सुबह शौच करने में परेशानी आती है तथा मल का शरीर से पूरी तरह ना निकलना जैसे परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वैसे तो कब्ज के लिए बहुत सारे उपाय हैं, पर कब्ज को जड़ से खत्म करने के लिए मात्र आयुर्वेदिक उपाय ही कारगर साबित होते हैं। कब्ज यूं तो छोटी सी समस्या लगती है और इस कारण लोग इसे काफी नजरअंदाज भी करते हैं, लेकिन इसे छोटी समस्या समझना सेहत के साथ खिलवाड़ करना है। आप पेट से जुड़ी इस समस्या को ज्यादा समय तक नजरअंदाज करते हैं तो यह सेहत के लिए बहुत अधिक घातक साबित होती है। कब्ज के कारण जो कि पेट से संबंधित है, इससे प्रभावित होने वाले लगभग बहत्तर रोग को आप बिना बुलाए मेहमान बना लेते हैं। समय रहते जाग जाइए, नहीं तो आपको बहुत भारी परेशानी का सामना करना पड़ता है। इस कब्ज के कारण ही हमारे शरीर में मोटापा, डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल, हार्ट अटैक जैसी बड़ी बड़ी बीमारियों का हमें सामना करना पड़ता है। दोस्तों, देश के लगभग बीस फीसदी लोग कब्ज से पीड़ित हैं और इनमें से चौदह परसेंट वो लोग हैं जो शहरों में रहते हैं। शहर का रहन सहन, कुछ भी खा लेने की आदत और मजबूरी, घटते शारीरिक श्रम आदि ने कब्ज को इनके जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बना दिया है। तो आइए कब्ज को थोड़ा करीब से समझते हैं और इसके अचूक उपायों के बारे में जानते हैं, जिससे कि आप इस समस्या से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकें। और ना सिर्फ दोस्तों इस समस्या से, बल्कि इसके द्वारा होने वाले बहत्तर रोगों से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो आइए दोस्तों जानते हैं कब्ज का चमत्कारिक रामबाण उपाय। गुड़ और Giloy. गुड़ के साथ Giloy का बारीक चूर्ण मिलाकर सोते समय दो चम्मच लीजिए और ध्यान रखिए गुड़ तथा Giloy का चूर्ण बराबर मात्रा में आपको मिक्स करना है। इससे आपकी कब्ज बिल्कुल सही हो जाएगी, मोटापे का नामो निशान नहीं रहेगा और दिल से जुड़ी बीमारियां भी सही होंगी। Isabgol, Isabgol की मात्रा छह ग्राम को ढाई सौ एम एल गुनगुने दूध के साथ सोने से पहले पी लें। कभी-कभी Isabgol की भूसी लेने से पेट फूल जाता है। ऐसा बड़ी आंत में Isabgol पर बैक्टीरिया के प्रभाव से पैदा होने वाली गैस से होता है। इसलिए ध्यान रखें कि Isabgol की मात्रा कम से कम ही लें। Isabgol के प्रयोग से आंतों की कार्यशीलता बढ़ जाती है, जिससे मल ठीक से बाहर निकल आता है और कब्ज दूर होती है। Isabgol लेने के बाद दो से तीन बार पानी पीना चाहिए। इससे Isabgol अच्छी तरह फूल जाता है। triphala, सेंधा नमक और अजवाइन।
10 ग्राम सेंधा नमक, 10 ग्राम triphala और 10 ग्राम अजवाइन को मिलाकर कूट लीजिए और एक बारीक चूर्ण बना लीजिए। अब हर रोज हल्के गर्म पानी के साथ 3 से 5 ग्राम चूर्ण का सेवन कीजिए। पुरानी से पुरानी कब्ज भी खत्म हो जाएगी। Harad, हर रोज रात में Harad को पीसकर बारीक चूर्ण बना लीजिए। इस चूर्ण को गुनगुने पानी के साथ पीजिए, कब्ज दूर होगा और पेट में गैस बनना भी हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। बेल का गुद्दा, सौंफ, Isabgol की भूसी और छोटी इलायची। पुरानी आंव या आंतों की सूजन में 100-100 ग्राम बेल का गुद्दा, सौंफ, Isabgol की भूसी और छोटी इलायची को एक साथ पीसकर पाउडर बनाएं। अब इसमें 300 ग्राम देसी खांड या बूरा मिलाकर कांच की शीशी में भरकर रख दें। इस चूर्ण की 2 चम्मच मात्रा सुबह नाश्ता करने से पहले ताजे पानी के साथ लें और 2 चम्मच शाम को खाना खाने के बाद गुनगुने पानी या गर्म दूध के साथ 7 दिनों तक सेवन करने से बहुत ही चमत्कारिक रूप से लाभ मिलता है। लगभग 45 दिन तक यह प्रयोग करने के बाद बंद कर दें। इससे सुबह पेट साफ, कब्ज, पुरानी आंव और आंतों की सूजन के रोग, सभी तरह के रोग दूर हो जाते हैं। तो दोस्तों आप भी इनमें से कोई भी एक उपाय अपनाकर इस कब्ज रूपी राक्षस से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यह कब्ज अनेक बीमारियों का कारण बनती है और अगर आपका पेट सही है तो आपको जीवन भर कभी भी किसी भी बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।